भारत जैसी अपनी विकासशील अर्थव्यवस्था, जिसको अभी भी विकास के लिए बहुत अधिक धन की आवश्यकता है, ये मान लिया जाता है कि हम विश्व की सबसे तेजी से बढ़ती हुई अर्थव्यवस्था है, लेकिन फिर भी हमको पैसे की बहुत आवश्यकता रहती है। अगर उस पैसे को किसी प्रकार से बचाया भी जा सकता है तो वो पैसा एक प्रकार से हमारे विकास के लिए ही उपयोग में आ सकता है। अगर वह पैसे का अमाउंट मैं आपसे कहता हूँ कि वह डेढ़ लाख करोड़ होगा, तो डेढ़ लाख करोड़ को अगर हम बचा के ले जाएं तो आप सोचिए कितना बड़ा पैसा भारतीय अर्थव्यवस्था के विकास कार्य में लगेगा। नमस्कार, मैं चंद्रशेखर स्वागत करता हूं चैनल के इस प्लेटफॉर्म पर। आज इसी डेढ़ लाख करोड़ रुपए के विषय में हम लोग बात करेंगे, जिसको लेकर राजनीतिक चर्चा बहुत तेजी से चल रही है। उस राजनीतिक चर्चा में एक विषय हमारा आता है, एक राष्ट्र एक चुनाव। आज हम बात करने वाले हैं वन नेशन और वन इलेक्शन, क्योंकि हाँ, अगर इंप्लीमेंट हो जाता है तो हम भारतीय अर्थव्यवस्था में पाँच वर्षों के अंतर पर डेढ़ लाख करोड़ या उससे अधिक का पैसा जो व्यर्थ में हमारा जा रहा है हम उसको बचा सकते हैं। लेकिन वही प्रक्रिया और वही परिणाम हमको उस डेढ़ लाख करोड़ रुपए के बचाने से भी प्राप्त हो जाएंगे। अर्थात सीधी सी बात यह है कि जो राजनीतिक परिणाम या जो चुनावी परिणाम हमको इतना अधिक पैसा खर्च करके मिल रहे हैं, वह डेढ़ लाख करोड़ रुपए कम खर्च करके भी हमको मिल सकते हैं। तो जब हमको मिल सकते हैं तो वो हमको इम्प्लीमेंट क्यों नहीं करना चाहिए? इसके क्या-क्या राजनीतिक पक्ष हैं, इसके क्या-क्या सामाजिक पक्ष हैं और currentaffairs का विषय किस प्रकार से बनता है, आज इसी पे हम चर्चा करने वाले हैं। तो स्वागत करेंगे वन नेशन और वन इलेक्शन के इस विषय का। जब इस विषय को हम लोग प्रारंभ करेंगे तो इस विषय को प्रारंभ करने से पहले हम देख लेते हैं कि हम इसको किस सीरीज के अंतर्गत कर रहे हैं। तो हम इसको कर रहे हैं उत्तर प्रदेश और बिहार समसामयिक currentaffairs के अंतर्गत। हम CHAHAL ACADEMY के इस प्लेटफॉर्म पर लगातार स्टेट स्पेसिफिक यानी कि यूपीएससी, UPPCS और BPSC के लिए अपने लगातार सीरीज को चलाते चले आ रहे हैं। बीपीएससी में जहां सारे के सारे टॉपिक्स मेरे द्वारा कवर हो रहे हैं, वहीं UPPCS के लिए भी पॉलिटी और currentaffairs के टॉपिक्स मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूं। शेष टॉपिक अन्य टीचर्स के माध्यम से यहाँ पे उपलब्ध हो रहे हैं। तो यानी कि UPPCS और बीपीएससी के लिए एक सही प्लेटफॉर्म है आप लोगों की स्टडी करने के लिए। हम लोग माइंड मैपिंग के थ्रू लगातार इन लेक्चर्स को आगे की ओर बढ़ाते चले जा रहे हैं और इसके बाद जब ये मेन लेक्चर समाप्त होंगे तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैं आपके लिए सारे UPPCS के स्पेसिफिक और बीपीएससी के स्पेसिफिक यहाँ पे शीघ्र ही लेकर आने वाला हूँ। तो बात करेंगे वन नेशन और वन इलेक्शन की। जब वन नेशन और वन इलेक्शन की बात करते हैं तो चूंकि ये बहुत बड़ा राजनीतिक विषय है और इसको लेकर कई बार बातचीत हो चुकी है और इसको लेकर कई बार बातचीत हो चुकी है, तो बात निकल के सामने आई कि इसको कैसे, इसको कैसे एड्रेस करा जाए, संबोधित करा जाए। तो लाल किले की प्राचीर से पहले या प्रधानमंत्री मोदी ने लाल किले की प्राचीर से या भारत के किसी प्रधानमंत्री ने इस विषय को लिया और उन्होंने कहा अपने वक्तव्य में, मैं राजनीतिक दल और देश के संविधान को समझने वालों से आग्रह करता हूं। तो ये एक प्रकार का आग्रह या रिक्वेस्ट उन्होंने करी है। वो आग्रह कर रहे हैं कि देश इस विषय में अपनी एक समझ को बढ़ाए। आग्रह करता हूं कि भारत की प्रगति के लिए एक राष्ट्र एक चुनाव के सपने को साकार करने के लिए आगे आए। एक राष्ट्र एक चुनाव, एक देश एक चुनाव नहीं, एक राष्ट्र एक चुनाव। अर्थात अगर ये एक चुनाव का जो हमारा कॉन्सेप्ट है ये इंप्लीमेंट हो जाता है तो ये राष्ट्र की प्रगति के लिए भी बहुत बड़ा काम करेगा। देश की तो प्रगति होगी होगी, इसमें राष्ट्र की प्रगति इसमें निहित है। अब देश और राष्ट्र में क्या अंतर है ये आप लोग थोड़ा सा होमवर्क करें, गृह कार्य करें, फिर इसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में आपको बताऊंगा कि एक देश और एक राष्ट्र में क्या अंतर होता है। तो One Nation One Election, ये नहीं कहा गया है कि वन कंट्री और वन इलेक्शन, एक राष्ट्र एक चुनाव के सपने को साकार करने के लिए आगे हैं। बार बार चुनाव देश में गतिरोध पैदा करते हैं, हाँ बात भी ठीक है। आज हर योजना और पहल ऐसे लगता है कि यह चुनाव चक्र से प्रभावित है और हर गतिविधि राजनीतिक विचारधाराओं से, विचारों से रंगी हुई है। अगर किसी ट्रेन का इनॉग्रेशन भी प्रधानमंत्री करते हैं, राज्य के कोई मुख्यमंत्री किसी विषय के संबंध कोई उद्घाटन कर देते हैं, तो बोल दिया जाता है कि चुनाव आने वाले हैं। कोई एक विषय आ गया तो उपचुनाव आने वाले हैं, दूसरा विषय आ गया तो ये चुनाव आने वाले, चुनाव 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 चुनाव। कोई एक विषय उत्तर प्रदेश में हो रहा है, बोले महाराष्ट्र के चुनाव आने वाले, कोई विषय छत्तीसगढ़ में हो रहा है, बोले मध्य प्रदेश के चुनाव आने वाले। सारा काम चुनावों को देख के करा गया। तो वास्तव में जिस विषय पर एक सार्थक चर्चा होनी चाहिए वह विषय हमारे भारत जैसे देश में एक राजनीतिक परिपाटी की भेंट चढ़ जाता है, क्योंकि हम लोग राजनीतिक रूप से इतने सजग और संपन्न नहीं है अपने आप में कि नेता ने जो भी राजनीतिक विचार रख दिए हम उस पर अपना प्रतिरोध या अपने काउंटर विचार उस पर रख पाते हैं और एक प्रकार से समाज अपनी स्वीकार्यता के साथ इनको आगे लेकर चल बनता है। और इस प्रकार से आप देखेंगे कि हर योजना कुछ ना कुछ चुनावी चक्र में फंस के रह जाती है और जो उसका सार्थक परिणाम सामाजिक परिवेश के रूप में, सामाजिक समावेश के रूप में, सामाजिक विकास के रूप में आना चाहिए, वह उस प्रकार से नहीं आ पाता है। इसलिए हमारा समाज जो है वो प्रगति की राह पर थोड़ा सा धीमे हो जाता है। तो ये एक रिफॉर्म है, यह एक सुधार है जिसको बोला गया है One Nation One Election, एक राष्ट्र एक चुनाव, जिसके माध्यम से हमारा जो विचारों का राजनीतिक कुचक्र है, जिसमें हम योजना को, परियोजना को राजनीतिक कुचक्र के दृष्टि के माध्यम से देखते हैं, उसमें संभवतः हो सकता है कि कुछ सार्थक परिवर्तन आ सकता है। मेरे जीभ में थोड़ा सा इशू है, एक्चुअली मुंह में छाला हो रहा है, तो मुझे थो-, बोलने में थोड़ा सा भी समस्या लग रही है। मेरे कल के लेक्चर्स में भी इशू आया था, आज के लेक्चर में थोड़ा इशू है, लेकिन ये धीमे धीमे ठीक हो रहा है, तो मेरे बोलने की गति भी थोड़ी थोड़ी धीमे धीमे ठीक होती चली जाएगी। आगे देखते हैं आगे क्या विषय चलता है इसमें। अब अगर हम इसका डिटेल एनालिसिस करते हैं, गहन विश्लेषण करते हैं, तो हुआ क्या है आप इन सबको जानते हैं। भारत के चिर परिचित एक सम्मानित व्यक्ति पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, निवर्तमान राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद। अच्छा, पूर्व और निवर्तमान में क्या अंतर है, ये भी स्टेट स्पेसिफिक का क्वेश्चन तो है कि पूर्व और निवर्तमान में क्या होता है, विशेष रूप से BPSC और UPPCS वालों के लिए, क्योंकि हिंदी का भी तो पेपर होता है। तो पूर्व और निवर्तमान में क्या अंतर होता है, मैं इनके लिए शब्द यूज कर रहा हूं कि निवर्तमान भारत के राष्ट्रपति हैं, तो पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में एक राष्ट्र एक चुनाव पर गठित उच्च स्तरीय समिति ने, तो समिति किसके अंतर्गत गठित करी गई है, तो समिति के अध्यक्ष हुए रामनाथ कोविंद जी और इनकी समिति की अध्यक्षता में और इस समिति की अध्यक्षता में एक रिपोर्ट राष्ट्रपति को प्रेषित करी गई। तो समिति की रिपोर्ट आई है रामनाथ कोविंद जी की अध्यक्षता में। गठित एक उच्च स्तरीय समिति ने अपनी रिपोर्ट राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी को प्रेषित करी है, उनको सौंपी है और उसके आधार पर इस कमेटी ने कुछ अनुशंसाएँ करी है। तो कमेटी की जो अनुशंसाएँ हैं, अब उन अनुशंसाओं को देख लेते हैं कि क्या अनुशंसाएँ इस समिति के माध्यम से करी गई हैं। नोट, समिति के अन्य सदस्य को पहले देख लेते हैं। तो समिति के जब अन्य सदस्यों का हम लोग अध्ययन करेंगे तो समिति के अन्य सदस्यों में हमको पहले मिल जाएंगे सुभाष कश्यप। कौन है जी सुभाष कश्यप? UPPCS वाले, State PCS वाले बहुत अच्छी तरीके से इस नाम को जानते हैं, उनका चेहरा है ये। कौन है? कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट हैं, संविधान के एक्सपर्ट हैं अपने आप में। इनकी बुक्स आती है सुभाष कश्यप द कॉन्स्टिट्यूशन, उसको हम लोगों ने कई बार स्टडी भी करा है। लोकसभा की सेक्रेटेरिएट रह चुके हैं सुभाष कश्यप, पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं और कॉन्स्टिट्यूशन एक्सपर्ट हैं, संविधान के जाने माने नाम है अपने आप में सुभाष कश्यप। एक फिर हमारे सामने आते हैं हरीश साल्वे। अच्छा, हरीश साल्वे जी का नाम हम सब लोग बहुत सम्मान के साथ जानते हैं। भारत के जो सबसे बड़े लॉयर्स हैं, कुछ गिने चुने लॉयर्स हैं, अधिवक्ता हैं सुप्रीम कोर्ट के, उनमें नाम आता है हरीश साल्वे जी का। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ इंडिया में भी रिप्रेजेंट करते हैं और भारत के अटॉर्नी जनरल भी रह चुके हैं हरीश साल्वे। तो दूसरा नाम आता है हरीश साल्वे का। तीसरा आता है अमित शाह, इनको सब जानते हैं, भारतीय राजनीति के चाणक्य, वर्तमान के गृह मंत्री अमित शाह। फिर चौथे आते हैं गुलाम नबी आजाद, कांग्रेस के बहुत पुराने नेता रहे, लगभग पांच दशक कांग्रेस की राजनीति करी, जम्मू एंड कश्मीर से निकल के आते हैं। अब सब लोग, आप लोग इनको पहचान गए होंगे। मोदी जी की मित्रता के कारण इनका कांग्रेस से थोड़ा पृथकीकरण हो गया। इन्होंने अपनी एक नई पार्टी बनाई थी जम्मू एंड कश्मीर में, आज़ाद कांग्रेस आज़ाद पार्टी। उस बार का इसका परफॉर्मेंस लोकसभा उसमें जम्मू एंड कश्मीर के चुनाव में अच्छा नहीं रहा है, तो आप इनसे इनको नाम ये वही गुलाम नबी आज़ाद हैं। फिर आते हैं एन के सिंह। एन के सिंह कौन है? तो पूर्व ऑफिसर हैं एन के सिंह, आईएएस ऑफिसर हैं एन के सिंह, बहुत चर्चित नाम है और वर्तमान में बीजेपी के सदस्य हैं, इस समय राजनीति में है और 2014 से बीजेपी के सदस्य हैं। फिर आते हैं संजय कोठारी, और एक बड़ा नाम है, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर रहे हैं, फॉर्मर सीवीसी हैं और जो रामनाथ कोविंद जी राष्ट्रपति थे, तो जब वो राष्ट्रपति थे उस समय उनके सचिव भी रहे थे संजय कोठारी। फिर आते हैं अधीर रंजन चौधरी। अभी अधीर रंजन चौधरी कौन है तो हम सब जानते हैं, बंगाल से आते हैं, कांग्रेस के बड़े नेता थे, जो निवर्तमान लोकसभा थी, इस बार की लोकसभा से पहले जो पहले लोकसभा थी उसमें कांग्रेस के नेता विपक्ष थे और नेता ही विपक्ष लोकसभा में ये थे। हालांकि उस समय नेता विपक्ष का कोई आधिकारिक पद नहीं था, क्योंकि अगर आपको नेता विपक्ष का आधिकारिक रूप से पद ग्रहण करना है तो उसके लिए लोकसभा के अंतर्गत आपके कुल लोकसभा की सीटों की दस प्रतिशत सीट आपके पास होनी चाहिए थी। और पिछले इस लोकसभा से चले जो पिछली दो लोकसभा चल रही थी उसमें किसी भी पार्टी के पास नेता प्रतिपक्ष का जो आधिकारिक पद था वो उनके पास नहीं था।
तो अधीर रंजन चौधरी ने पश्चिम बंगाल से निकल के आते हैं, कांग्रेस के बड़े नेता है। अधीर रंजन चौधरी ने इस समिति से जुड़ने से बाद में मना कर दिया। तो कुल मिला के रामनाथ कोविंद जी हो गए, सुभाष कश्यप हो गए, हरीश साल्वे जी हो गए, अमित शाह हो गए, गुलाम नबी आजाद हो गए, एन के सिंह हो गए, संजय कोठारी हो गए। इन सब की समिति ने इसकी रिकमेंडेशन दी है, किसकी? One Nation One Election की। और जो इसकी रिपोर्ट है वो राष्ट्रपति को सौंप दी गई है, उनको सुपुर्द कर दी गई है। और जिसको सेंट्रल कैबिनेट या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ने रिकमेंडेशन भी दे दी, उसका स्वीकार कर लिया गया है। तो जब उन्होंने राष्ट्रपति को अपनी रिपोर्ट दी है तो उस रिपोर्ट में एक्चुअली उन्होंने कहा क्या है, तो पैनल ने समिति के मुख्य अनुशंसाएं करी है। अनुशंसाएं अर्थात सिफारिश, सिफारिश जो है वो शुद्ध हिंदी का शब्द नहीं है, इसलिए मैंने हिंदी का शब्द लिया यहाँ पे अनुशंसा या अनुशंसाएं। एक से अधिक अनुशंसा होगी तो अनुशंसाएं हो जाएगा। तो पैनल ने लोकसभा और राज्य विधानसभाओं के लिए एक साथ चुनाव कराने की सिफारिश की है। अब आपको ये बताना है कि एक साथ लोकसभा और राज्यसभा, राज्य विधानसभा के चुनाव कराने की अनुशंसा की है। राज्यसभा के लिए और राज्य विधान परिषद के लिए चुनाव कराने की अनुशंसा क्यों नहीं करी है पैनल ने, यह आपका एक होमवर्क हो जाता है। तो पैनल ने लोकसभा और राज्य विधानसभाओं के लिए एक साथ चुनाव कराने की सिफारिश करी है और उसके बाद बोला कि जब ये चुनाव हो जाएंगे तो उसके 100 दिन के भीतर ही, अर्थात 3 माह 10 दिन के भीतर ही नए निकाय की, स्थानीय निकाय के चुनाव भी करवाए जाने चाहिए, अर्थात पंचायतों के, म्यूनिसिपैलिटी के चुनाव भी 100 दिन के भीतर करवा लेने चाहिए। इस प्रकार से जब पूरी चुनावी प्रक्रिया है वो 5 वर्ष के लिए जो पूरी चुनावी प्रक्रिया है लगभग 2 से 2.5 महीने के अंदर समाप्त हो जाएगी, क्योंकि लोकसभा राज्यसभा के चुनाव करवाने में 1.5 से 2 महीने का समय लग जाता है। उसके बाद फिर हमारे पास 100 दिन का और समय हो जाएगा, तो ये पूरी प्रक्रिया लगभग 4.5 से 5 महीने के अंतर्गत समाप्त हो जाएगी। और इस प्रकार से कम से कम अगले साढ़े छः, साढ़े चार वर्षों के लिए पूरा का पूरा देश चुनाव रहित हो जाएगा, कोई चुनाव देश में नहीं होगा। इसलिए सारे विकास कार्य अपनी साधारण गति के साथ आगे बढ़ेंगे। चुनाव के माध्यम से जो उनमें बीच बीच में रुकावट आती थी वह रुकावटें रुक जाएंगी, अर्थात डिसीजन मेकिंग का प्रोसेस तेजी से होगा। जब निर्णय लेने की प्रक्रिया तेजी से होगी तो निर्णय लेने की प्रक्रिया के साथ ही आर्थिक चक्र बहुत तेजी के साथ चलता है, यानी कि हमारा जो इकोनॉमिक ग्रोथ है उसकी स्पीड और हाई हो जाएगी। और जितना इकोनॉमिक ग्रोथ, आर्थिक विकास की जो आर्थिक प्रगति की जो गति है वो अपना में बढ़ती चली जाएगी, तो वह उतना ही अधिक प्रोत्साहित करता है आर्थिक विकास के लिए। तो अगर One Nation One Election कहीं पर थोड़े हर्डल बनते हैं तो अल्टीमेटली जो उसका प्रभाव है वह निकल के आता है कि जो हमारा आर्थिक विकास का चक्र है वह धीमा हो जाता है। बोलते क्या है, इसके लिए अनुच्छेद 324 ए लागू किया जाएगा। और अनुच्छेद 324 के अंतर्गत आपको पता है कि यहाँ पे हमारे पास इलेक्शन कमीशन का प्रावधान मिलता है और इलेक्शन कमीशन का जो प्रावधान है तो उसके जो दायित्व है उस दायित्व में उसको लोकसभा के चुनाव करवाने, राज्यसभा के चुनाव करवाने, राज्य विधानसभा के चुनाव करवाने, विधान परिषद के चुनाव करवाने, राष्ट्रपति के चुनाव करवाने, उपराष्ट्रपति के चुनाव करवाने, इसके साथ ही इसको इलेक्टोरल रोल यानी कि मतदाता जो पत्र हैं उनको भी रिवाइज करते रहना है लगातार। तो वो कह रहे हैं कि यहाँ पे जो है अनुच्छेद 324 को लागू किया जाएगा, उसमें संशोधन कुछ करा जाएगा और उसके साथ ही राज्य विधानसभा, लोकसभा, राज्य विधानसभा और निकायों के लिए एक मतदाता पूरी की पूरी सूची बन के निकल के सामने आएगी। यानी कि आप कई बार देखते हो समझते होंगे कि राज्य विधानसभा में संभवतः आपका वोट नहीं होता, लेकिन लोकसभा में आपका नाम रजिस्टर्ड हो गया है। कई बार ऐसा होता है लेकिन लोकसभा के चुनाव के लिए आपका नाम रजिस्टर्ड है, राज्यसभा, राज्य विधानसभा के लिए आपका नाम रजिस्टर्ड है, लेकिन स्थानीय निकायों में आपका नाम नहीं मिलता है। मेरे साथ भी ये हुआ था, तो स्थानीय निकाय में जो मेरा नाम था उस मतदाता सूची मेरा नाम बाद में जुड़ा था, तो मैं एक बार के स्थानीय निकाय में चुनाव में वोट नहीं कर पाया था। सदन में अब ये देखिए, ये महत्वपूर्ण पक्ष आ जाता है, बहुत अधिक महत्वपूर्ण पक्ष है, इसको बहुत ध्यान से समझिएगा। और क्या कहा जा रहा है, सदन में बहुमत ना होने, किसी पार्टी के पास कोई बहुमत नहीं है या अविश्वास प्रस्ताव की स्थिति आ गई है, या तो बहुमत है नहीं आपके पास या किसी ने आपसे समर्थन वापस ले लिया है, तो अब आपके पास बहुमत की कमी होगी। तो सदन में बहुमत ना होने, अविश्वास प्रस्ताव आने की स्थिति में नई लोकसभा के गठन के लिए चुनाव कराए जा सकते हैं। कब चुनाव कराए जा सकते हैं? नई लोकसभा के गठन के लिए। इन्हें होता है मिड टर्म इलेक्शन, मध्यकालीन चुनाव, यानी कि पांच वर्ष के अंतराल से पहले जब चुनाव हो जाता है तो उसको मिड टर्म इलेक्शंस बोलते हैं। उस मिड टर्म इलेक्शन में कहते हैं कि चुनाव करवाए जा सकते हैं, लेकिन ये चुनाव तो अभी भी हो रहे हैं, तो फिर नया क्या हुआ? यह चुनाव तो अभी भी हो जाते हैं, तो नया क्या हुआ है? हमने देखा वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में चुनाव हुआ, वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में चुनाव हुआ, वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में चुनाव हुआ और वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में चुनाव हुआ। यानी कि छियानवे, अट्ठानवे, निन्यानवे, तीन से साढ़े तीन वर्ष के समय अंतराल के बाद भी भारत ने तीन लोकसभा के चुनाव देखे। तो जब तीन लोकसभा के चुनाव हम देख चुके हैं तो उसमें स्थिति यही थी, या तो बहुमत नहीं था या अविश्वास प्रस्ताव आ गया था। जब जयललिता जी ने सरकार गिराई थी तो बहुमत ना हुआ, अविश्वास प्रस्ताव हुआ, तो नए चुनाव करवाए जा सकते हैं। इसमें विशेष क्या है? तो विशेष इसमें अगले पॉइंट में आता है, और विशेष ये है, है कि देखिए जब उन्नीस सौ छियानवे में चुनाव हुए तो उन्नीस सौ छियानवे में जो चुनाव हुए तो वो माना जाता था कि वर्ष दो हज़ार एक में चुनाव होगा, लेकिन फिर से उन्नीस सौ अट्ठानवे में चुनाव होगा तो माना गया कि अब ये दो हज़ार तीन तक चलेगी, लेकिन वो तब भी नहीं चली। फिर उन्नीस सौ निन्यानवे में चुनाव हुए और वो मान वर्ष दो हज़ार चार तक चली, तो यानी कि पांच वर्ष के अंतराल पे चली, यानी कि अर्थात उन्नीस सौ छियानवे से उन्नीस सौ निन्यानवे की लोकसभा, उन्नीस सौ छियानवे से अट्ठानवे की लोकसभा का कार्यकाल लगभग दो और पौने दो वर्ष के आसपास करा। फिर उन्नीस सौ अट्ठानवे से निन्यानवे की लोकसभा का कार्यकाल तो एक से सवा वर्ष का ही रहा था, सवा वर्ष का ही रहता था। इसके बाद फिर पांच वर्ष के लिए चुनाव हुआ, लेकिन अब इसमें कुछ नया जोड़ा गया है, और वो नया यह है, और वो नया यह है कि नई लोकसभा पिछले लोकसभा के कार्यकाल के बचे हुए समय तक ही काम करेगी। ये इसका क्रक्स पॉइंट है। क्रक्स पॉइंट क्या है कि नई लोकसभा पिछली लोकसभा के बचे हुए कार्यकाल के लिए ही काम करेगी। अब देखिए इस बात को समझ लीजिए, जब उन्नीस सौ छियानवे में चुनाव हुआ और फिर वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में चुनाव हुआ, तो अट्ठानवे में जब चुनाव हुआ तो माना जा रहा था ये दो हज़ार तीन तक काम करेगी। लेकिन जब हम मान के चलते हैं कि अब हम उन्नीस सौ छियानवे में चलते हैं और उन्नीस सौ छियानवे में लोकसभा के लिए चुनाव हुआ, तो जब लोकसभा के लिए चुनाव हुआ तो माना जाता है पांच वर्ष काम करेगी, अर्थात वर्ष दो हज़ार एक तक काम करेगी। लेकिन चुनाव हो गया उन्नीस सौ में। तो इस रिकमेंडेशन के अनुसार जो उन्नीस सौ अट्ठानवे वाला चुनाव होगा वो केवल तीन वर्षों के लिए होगा, अर्थात बची हुई लोकसभा के कार्यकाल के लिए ही चुनाव होगा। तो कार्यकाल जो चलेगा वो उन्नीस सौ छियानवे से दो हज़ार एक का चलेगा। इसमें चाहे एक बार चुनाव हो जाए, बीच में दो बार चुनाव हो जाए, लोकसभा जो काम करेगी वर्ष दो हज़ार एक तक काम करेगी। तो इससे क्या होगा, जो नए चुनाव करवाने की जो प्रवृत्ति आती है राजनीतिक दलों में, या जो थोड़ा लालच आता है कि चलो इस बार जीत के आ जाएंगे और फिर सरकार बना लेंगे, ऐसा नहीं होगा। क्योंकि जब किसी को पता चलेगा कि इतने भारी भरकम लाभ लश्कर के साथ हम चुनाव करवा रहे हैं और केवल ढाई से दो साल हमको मिलना है, ढाई से दो साल के बाद हमको फिर से नए चुनाव के लिए जाना पड़ेगा, तो प्रत्याशी भी मना करेगा और राजनीतिक दल भी मना करेंगे, क्योंकि इनके अपने अपना बहुत सारे रिसोर्सेज उस चुनाव में लग जाते हैं। कई प्रत्याशी तो बिल्कुल खाली हो जाते हैं। एक प्रत्याशी को तो मैं जानता हूं व्यक्तिगत रूप से, यूपी की विधानसभा में इस समय एमएलए पूरी तरीके से खाली हो गए थे, करोड़ों में उनका पैसा लगा था। अब बोले थे अगर चुनाव नहीं जीता जाता तो सड़क पे आने में कोई ज़्यादा देर थी नहीं, लेकिन अब ईश्वर के पास वो चुनाव जीते हैं और ठीक ठाक है। तो ऐसे प्रत्याशी जो हैं जो अपना बहुत बड़ा स्टेक पैसे के माध्यम से चुनाव में लगा देते हैं, वो मना कर देते हैं पार्टी को कि नहीं हम दोबारा चुनाव में नहीं जाना चाहेंगे, अगर हम चुनाव में जाना चाहेंगे तो अब मेरी स्थिति नहीं है कि मैं चुनाव लड़ सकता हूं, तो पार्टी मना कर देती है। दूसरी बात, पार्टियों का ही बहुत बड़ा पैसा, हम जानते हैं कि चुनाव में बहुत बड़े स्तर पर ब्लैक मनी लगती है और ये बिल्कुल सत्य बात है, इसमें कोई छुपाने वाली बात तो है नहीं। तो जो ब्लैक मनी लगती है उस ब्लैक मनी में पार्टीज भी तो खाली होती है, तो हर पार्टी के बल के बूते की बात नहीं है कि बार बार वो चुनाव करवा सके। तो वो पाँच साल का समय इसलिए भी लेती है क्योंकि पार्टी फंड में फिर और धीमे धीमे पैसा आता रहता है, और पैसा आता है, ये बिल्कुल जग जाहिर सी बात है। तो क्या कह रहे हैं कि बची हुई कार्यकाल के लिए लोकसभा का चुनाव होगा। जैसे आप यूपी में देखते हैं या लोकल निकाय में देखते हैं, तो पंचायत का चुनाव हो या मेयर का चुनाव हो, अगर मध्यवर्ती चुनाव हो रहे हैं तो बचे हुए कार्यकाल के लिए ही चुनाव होता है। तो इस प्रकार आप देखेंगे कि नगर निकायों में या स्थानीय निकायों में चुनाव बारंबारता के साथ नहीं होते हैं। आगे चलते हैं, जब राज्य विधानसभा के लिए नए चुनाव होंगे तो नवनिर्वाचित विधानसभा लोकसभा के पूर्ण कार्यकाल के अंत तक अस्तित्व में रहेगी। ये एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर और निकल के आती है। क्या बोला गया है, जब नवनिर्वाचित विधानसभा के लिए चुनाव होंगे तो उसका जो कार्यकाल होगा लोकसभा के ही समकक्ष चलेगा और विधानसभा के चुनाव विधानसभा के कार्यकाल का अस्तित्व लोकसभा के कार्यकाल के अस्तित्व पर निर्भर करता है। दोनों को एक साथ मैच करा जाएगा। अगर लोकसभा के बीच में चुनाव हो गया इसलिए वो बची हुई लोकसभा के लिए दूसरा चुनाव होगा और राज्य विधानसभा अपने उसी चुनाव उसी चुनाव समय काल के अंतर्गत अपने कार्य को कर, निरंतर करती रहेगी। तो ये ऑल टुगेदर एक डिफरेंट प्रोसेस है कि बचे हुए कार्यकाल के लिए नई लोकसभा का चुनाव होगा। यही प्रक्रिया अगर विधानसभा के अंदर भी आ जाती है तो विधानसभा में भी जो नया चुनाव होगा, मध्यवर्ती चुनाव होगा, मिड टर्म इलेक्शन होगा, ये बचे हुए कार्यकाल के लिए होगा और लोकसभा अपने वापस सुचारू काम करती रहेगी। अगर लोकसभा में स्थिति आती है तो विधानसभा अपना सुचारू काम करती रहेगी। दोनों में ये स्थिति आती है कि दोनों मध्यवर्ती चुनाव हो रहे हैं तो दोनों में जो मध्यवर्ती चुनाव होंगे वो उनके बचे हुए शेष कार्यकाल के लिए होंगे। मान लीजिए कि दो हज़ार वर्ष दो हज़ार है।
अब हम मान लें कि 2025 आ रही है, चलिए 2025 आ रही है, आज हम 2024 में कि 2025 में नए लोकसभा विधानसभा के लिए चुनाव होंगे। वर्ष आता है 2027 का और लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव में बहुमत की कमी जाती है, तो लोकसभा का जो अब चुनाव होगा वो वर्ष 2030 तक के लिए बचे हुए कार्यकाल के लिए होगा। यही स्थिति अगर पलट कर राज्य की विधानसभा में आ जाती है तो यूपी विधानसभा ले लेते हैं, बिहार की विधानसभा ले लेते हैं, तो उसमें चुनाव होगा वर्ष 2027 में, वो वर्ष 2030 तक के बचे हुए कार्यकाल के लिए होगा। ये भी हो सकता है कि दोनों में एक साथ चुनाव हो रहे हों, तो केंद्र में भी एक सरकार है, उसी पार्टी की सरकार राज्य में भी है, तो दोनों की सरकारें वहां पर गिर जाती हैं। तो फिर विधानसभा और लोकसभा का जो चुनाव होगा वो वर्ष 2030 तक के बचे हुए कार्यकाल के लिए ही होगा। तो एक बड़ा प्रावधान निकल के आता है, बहुत बड़ा और बहुत महत्वपूर्ण प्रावधान यहाँ पर निकल कर आता है। इससे क्या होगा, एक राजनीतिक अस्थिरता आएगी। ऐसे राजनीतिक दल जो राजनीतिक अस्थिरता से अलग अपने व्यक्तिगत स्वार्थ को ऊपर रखते हैं, वह फिर चुनाव बार बार चुनाव करवाने से पीछे की ओर हट जाएंगे। तो ये अपने आप में एक राजनीतिक स्थिरता को आगे लेकर आएगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट रिकमेंडेशन क्या है। जब नेक्स्ट रिकमेंडेशन की बात करेंगे तो इस व्यवस्था को लागू करने के लिए अनुच्छेद तिरासी और अनुच्छेद एक सौ बहत्तर जो संसद के सदन और राज्य विधानसभा कार्यकाल से संबंधित है में संशोधन करने की आवश्यकता होगी। और यहाँ पे जो संशोधन होगा वो संवैधानिक संशोधन होगा। अभी तक हमने कहा ना कि अगर मध्यवर्ती चुनाव होंगे तो पांच वर्ष के लिए अगली लोकसभा विधानसभा के गठन करने के लिए होंगे, और यही यहाँ पर दे रखा है व्यवस्था। लेकिन अब इसमें क्या करना पड़ेगा, हमको संशोधन करना पड़ेगा और संशोधन करके हमके पास जो लोकसभा और राज्य विधानसभा का जो कार्यकाल पांच वर्ष का था वहां पर लिखना होगा शेष बचे हुए कार्यकाल के लिए हमको यह चुनाव करवाने पड़ेंगे। तो यहाँ पर यह संशोधन होगा और ये संशोधन जब होगा तो इसमें संविधान संशोधन का विशेष बहुमत यहाँ पर, विशेष संघीय बहुमत यहाँ पर लगेगा। विशेष संघीय बहुमत क्या है मैं अभी थोड़ी देर में आपको बताता हूँ। फिर राज्य चुनाव आयोग राज्य पदाधिकारियों के परामर्श से एक समान मतदाता सूची लागू करेगा। समान मतदाता सूची अर्थात वह लोकसभा के लिए भी समान होगी, लोकसभा, फिर राज्य विधानसभा और फिर स्थानीय निकाय, ठीक है। इन तीनों में एक मतदाता सूची काम करेगी ताकि ताकि इसमें जो विविधता मिल रही है उन विविधताओं का विनाश या उनका मर्दन किया जा सके। तो एक ही चुनाव लिस्ट यहाँ पे चलेगी, मतदाता सूची यहाँ पर काम करेगी तीनों के लिए। तो पहला, तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे पास आता है कि अनुच्छेद तिरासी हो जो लोकसभा के कार्यकाल की व्यवस्था देती है, प्रावधान देती है संविधान की, अनुच्छेद एक सौ बहत्तर जो राज्य विधानसभा के कार्यकाल का प्रावधान करती है। इन दोनों में संविधान संशोधन करके आपको मिड टर्म इलेक्शन में शेष बचे हुए कार्यकाल के लिए चुनाव करवाने हैं, ऐसे यहाँ पे संशोधित करके लिखना होगा। तो ये संविधान संशोधन अपने आप में मांगता है। दूसरी के एक ही सूची लोकसभा चुनाव के लिए भी, राज्य विधानसभा चुनाव के लिए भी और स्थानीय निकाय चुनाव के लिए काम करेगी। और ये फिर दायित्व किसको दिया गया, तो ये दायित्व दिया गया है चुनाव आयोग को, और चुनाव आयोग राज्य चुनाव आयोग के साथ मिलकर इस प्रकार की सूची को तैयार आपस में करेंगे। अब देखिए संविधान संशोधन को कम से कम आधे राज्य द्वारा अनुसमर्थन के साथ पारित किया जाना चाहिए। तो ये आता है विशेष संघीय बहुमत, जिसमें बोला जाता है कि विशेष बहुमत के साथ ही आधे राज्यों की अनुशंसा आपको लेनी होगी। अब देख लीजिए बहुमत क्या होता है। अगर हम विशेष बहुमत की बात करेंगे तो विशेष बहुमत में दो चरण हमारे पास होते हैं।
जैसे कि ये मैंने लिखा विशेष बहुमत, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, भारतीय संविधान में इसका प्रावधान मिलता है। तो इसके अंतर्गत जो प्रथम चरण होगा, प्रथम चरण और द्वितीय चरण, मैं चरणबद्ध तरीके से आपको ये समझा रहा हूं, सही है। प्रथम चरण और द्वितीय चरण। प्रथम चरण में क्या होगा कि कुल सदन संख्या का 50% प्लस एक, कुल सदन सदस्य संख्या का 50% प्लस एक। हम कह रहे हैं कि लोकसभा की कुल सदस्य संख्या 600 है, ठीक है। हम कह रहे हैं लोकसभा की कुल सदस्य संख्या 600 है, लेकिन आज लोकसभा में 200 लोग नहीं आए हैं, तो यानी कि आज लोकसभा की जो उपस्थिति है वो है अपने आप में 400, लेकिन कुल सदस्य संख्या कितनी है? 600। ये 600 इस लैंग्वेज में यहां पर निकल कर आती है। क्या? कुल सदस्य संख्या का 50% प्लस एक। अब 400 में से हम मानते हैं कि 400 लोग ही वोट करेंगे, 400 में से हम मानते हैं कि 400 लोग ही वोट करेंगे, या इसको थोड़ा और आगे लेता हूं, मैं कहता हूं 400 में से आज 100 लोग वोट नहीं करेंगे, तो जो टोटल वोटिंग करने वाले लोग हैं वो हो गए हमारे पास, नहीं इसको थोड़ा रिवाइज करते हैं। आज 400 में से, आज 400 में से हम कह रहे हैं कि हाँ, आज 400 में से, जस्ट अ मिनट, हाँ अब सही रहेगा, आज 400 में से 50 लोग वोट नहीं करेंगे, तो इसका अर्थ ये हो गया कि टोटल वोट जो करेंगे या टोटल लोगों ने जो वोट करा है वो 350 है। कुल सदस्य संख्या का 50% प्लस एक। कुल सदस्य संख्या कितनी है? 600। वोट टोटल करने वाले कितने बचे हमारे पास? 350। कुल सदस्य संख्या हमारे पास 600, तो 600 का अर्थ अर्थात 600 गुणा 50 बटे 100, ये हो गया 50%, तो ये हो गया हमारे पास 300 प्लस एक, यानी कि उन 300 के द्वारा हमारे पास 301 का बहुमत समर्थन में आना चाहिए। ये होता है विशेष बहुमत का पहला चरण, इसलिए इसको बोला जाता है वोट करने वाले और उपस्थित। विशेष बहुमत का पहले चरण में हमारे पास ये निकल के आ जाता है। और द्वितीय चरण में फिर हमारे पास क्या निकल के आता है, क्योंकि जो हमारा साधारण बहुमत है जो तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत हमको नहीं मिलता, मैं एक सेकंड में साधारण बहुमत बता दे रहा हूं ताकि क्लियर हो जाए। तो जो हमारा साधारण बहुमत है उसके अकॉर्डिंग उपस्थित और मतदान करने वालों का 50% प्लस वन, ये इसकी लैंग्वेज है। ये लैंग्वेज हमको यहाँ नहीं मिली, इस लैंग्वेज में केवल ये भाग हमको मिल रहा है 50% प्लस एक, लेकिन यहाँ पे जो लिखा हुआ है कि उपस्थित और मतदान करने वालों का नहीं, कुल सदस्य संख्या का 50% प्लस एक। कुल सदस्य संख्या सदन की कितनी है? 600, और 600 में से कुल वोट, टोटल वोट जो काउंट करके आ, सामने निकल के आ रहे हैं वो आ रहे हैं 350। 350 में से हमको मिनिमम 301 वोट चाहिए तो ये प्रस्ताव पारित हो जाएगा। इससे कोई मतलब नहीं है कि उपस्थित लोग कितने हैं, हमें कुल सदस्य संख्या का 301 चाहिए। अगर इससे कम वोटिंग हो रही है तो यानी कि ये प्रस्ताव अपने आप में गिर जाएगा, ये पारित नहीं होगा। जब ये पहला चरण पारित हो जाएगा तो दूसरे चरण की तरफ बात बढ़ेगी। जब ये पहला चरण पारित हो जाएगा तो दूसरे चरण की तरफ बात बढ़ेगी। मैं इसको हटा दे रहा हूँ थोड़ा सा। दूसरे चरण की तरफ बात बढ़ेगी। जब दूसरे चरण की तरफ बात बढ़ेगी तो दूसरा चरण ये कहेगा आपसे, दूसरा चरण ये कहेगा कि अब दूसरे चरण में कुल उपस्थित प्लस मतदान करने वालों का दो तिहाई। मतदान कितनों ने करा? 350 गुणा दो तिहाई, ये आ गया। और इसकी जो संख्या हमारे पास निकल कर आती है, फिर वही हमारा कुल भाज्य नंबर निकल के आ जाता है। मैं यहाँ पे फॉर द टाइम बीइंग अगर 300 कर दूं, आपको समझाने के लिए 350 की जगह 300 कर दूं, तो ये संख्या अपने आप में निकल के आ जाती है 200, और ये हो जाता है फिर पास, हाँ पारित हो जाएगा। सही है। तो दूसरा चरण कहता है कुल उपस्थित मतदान करने वालों का दो तिहाई, ये प्लस वन और माइनस वन का यहाँ पे कोई चक्कर नहीं है, केवल और केवल दो तिहाई। इसके बाद ये चले जाएगा राज्य विधानसभाओं के पास। जब राज्य विधानसभाओं के पास जाएगा, जब राज्य विधानसभाओं के पास ये जाएगा तो हमने कहा, जब राज्य विधानसभाओं के पास ये जाएगा तो राज्य विधानसभा में हमने कहा कि हमारे पास कुल क्या है, जस्ट अ मिनट, एक सेकेंड, हाँ, राज्य विधानसभा, तो राज्य विधानसभा में हमारे पास कुल 28 राज्य हैं। राज्य विधानसभा में हमारे पास कुल 28 राज्य हैं। इसके साथ ही हमारे पास दिल्ली है, पौंडीचेरी है और अब जम्मू एंड कश्मीर भी आ गए हैं। तो ये टोटल संख्या हो जाती है हमारे पास 31। ये टोटल संख्या हमारे पास कितनी हो जाती है? 31। तो 31, जस्ट अ मिनट, ये बड़ा गड़बड़ देता है, हाँ सही। तो 31 का 50% कितना हो जाएगा?
तो 31 का 50 परसेंट हो जाएगा हमारे पास 16। 16 राज्य विधानमंडल या विधानसभाओं के द्वारा ये पारित होकर आ जाना चाहिए। पारित होने का मतलब है साधारण बहुमत। पारित होने का मतलब है किसके द्वारा? साधारण बहुमत। और साधारण बहुमत मैंने आपको अभी बताया है, साधारण बहुमत। यहाँ तक इतना है कि अगर समझिए किसी विधानसभा या विधानमंडल ने इसको अपनी डे की लिस्ट पे लगा दिया है और किसी कारण से उसको डिस्कस नहीं कर पाया, तो भी इसको पारित मान लिया जाएगा। यानी कि एक प्रकार से बस मौखिक संवाद है राज्य के साथ, ताकि जो संघीय व्यवस्था है उसके अंतर्गत उनसे संपर्क करा गया है। अगर उस पर कोई निश्चित समय के अंदर कोई वो डिसीजन नहीं लेते हैं, ये समय निश्चित करा जाएगा राष्ट्रपति के द्वारा। समझिए राष्ट्रपति ने चौदह दिन का समय दिया है, चौदह दिन में यूपी की विधानसभा इस पर कोई निर्णय नहीं लेती तब भी इसको पारित माना जाएगा। चौदह दिन के अंदर यूपी की विधानसभा ने इसको आज दिन के बिजनेस चार्ट पर लगाया, लेकिन उस पर कोई एक्शन नहीं ले पाई तो भी इसको पारित माना जाएगा। तो चाहे आप इसमें कुछ बोलें या ना बोलें तो भी इसको पारित माना जाएगा। और अगर आपने इसको पारित करके इसको नेगेट भी कर दिया है तो भी अंतिम निर्णय राष्ट्रपति लेंगे कि अब इस पर क्या प्रोसेस लेने वाले हैं, वो समय को बढ़ाएंगे या नहीं बढ़ाएंगे, that is another matter. और इस प्रकार से इसको पारित मान लिया जाता है। जैसे ही आधे राज्यों की विधानमंडल या विधानसभा से पारित होकर आता है, ये पुनः राष्ट्रपति के पास लौटता है। राष्ट्रपति अपना सिग्नेचर करेंगे और संविधान संशोधन संघीय बहुमत के अंतर्गत या विशेष बहुमत और राज्यों की 50% राज्यों की सहमति के साथ यह यहाँ पर पारित हो जाएगा। अब जब ये यहाँ पर पारित हो जाएगा तो उन्होंने कहा संविधान संशोधन को कम से कम आधे राज्यों द्वारा अनुसमर्थन के साथ पारित किया जाना आवश्यक होगा। अब इसमें कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं कौन कौन से अनुच्छेद इसमें लागू हैं। तो अनुच्छेद तेरासी जिसमें हमने कहा लोकसभा का कार्यकाल, अनुच्छेद पचासी राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा का विघटन यानी कि डिसोल्यूशन जब होता है रिकमेंडेशन के बेस पर, अनुच्छेद एक सौ बहत्तर राज्य विधानसभाओं की अवधि, अनुच्छेद एक सौ चौहत्तर राज्य विधानसभाओं का विघटन यह राज्यपाल करते हैं, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन संवैधानिक आपात स्थितियां यहाँ पर जहाँ पे राज्य आपातकालीन लगते हैं। तो हमने कहा था हमारे पास अनुच्छेद अट्ठारह के आ, संविधान के भाग अट्ठारह के अंतर्गत हमारे पास आपातकालीन स्थिति है, जिसके अंतर्गत हमें संवैधानिक आपात स्थिति मिलती है। अनुच्छेद तीन सौ बावन राष्ट्रीय आपातकाल, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन राज्य आपातकाल, अनुच्छेद तीन सौ साठ वित्तीय आपातकाल के अंतर्गत हमें प्रावधान मिलते हैं। उसमें हमारे पास है अनुच्छेद तीन सौ छप्पन जिसमें हमारे पास संवैधानिक आपातकाल की स्थिति मिलती है, संवैधानिक आपातकाल की स्थिति मिलती है। जनप्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के कई प्रावधानों को विधि आयोग की एक सौ सत्तरवीं और दो सौ पचहत्तर रिपोर्ट के पक्ष में इस बात के लिए कहते हैं। तो जनप्रतिनिधि अधिनियम हो या विधि आयोग की रिपोर्ट हो या दो सौ पचपन की रिपोर्ट हो, वो One Nation One Election के पक्ष में अपने मत को लगातार यहाँ पे रख चुके हैं। इसके बाद भी जो अपना डिटेल पोर्शन था, इसके बाद भी यदि आपका कोई प्रश्न रहता है तो आप मेरे को लिख कर बता सकते हैं, मैं आपको विधिवत उसका उत्तर यहाँ पे देने का प्रयास करूंगा। नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको मिलता हूँ किसी और Current Affairs के महत्वपूर्ण विषय के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।